इसी भी वीडियो में टेक्स्ट या उब्जेक्ट को हाइट करने के लिए बलर किस तरीके से लगाजाए फिल्मोरा की मदद से आज की अवरी इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि कितनी आसानी से आप अपनी वीडियो के किसी भी टेस्ट या आपज्यक को हाइट कर सकते हैं सबसे पहले एफेक्ट यहां से यूटिलिटी यूटिलिटी के बाद मोजाइक का एफेक्ट है इसको यहां से पकड़के ड्रैग अडर्ब कर लें जो भी आपका फ्रेम है उसके ऊपर टायमिंग को करेक्ट कर लें जहां पर आपको ब्लर एफैक्ट एड़ करना है आप timeline की मदद से वहाँ पर उस effect को drag and drop कर लें यह देखें screen पर यह आपके सामने blur effect add हो चुका है यहां से हम इसको select करके transform कर लेंगे जितनी हमें need होगी उसके बाद हम यह check कर लेंगे कितना जो हमारा effect है like कितना amount हमें blur कर चाहिए यह बैतर है the opacity से यहां से हम check कर सकते हैं कि कितना amount का blur है वो screen पर पढ़ रहा है आप अगर चाहें तो जो blur का type है उसे भी change कर सकते हैं इस menu की मदद से आप जो blur का type है उसे change कर सकते हैं जो needed है यह जो required है जिस type का blur आप चाहते हैं वो यहां पर add कर सकते हैं यह finally set हो चुका है इसके बाद हम जो हम देखेंगे के timeline पे कितनी देर तक यह blur effect रहता है जब तक हमारा object है hide ही हो जाता मतलब हम अपनी timeline की range तक इसको यहां से drag करके drop कर देंगे right click करके यहीं पर हम इस effect को copy कर देंगे और यहीं पर right click करके हम इस effect को paste कर देंगे तक हम उस same जो effect हमने select किया था जो design किया effect हमने blur वाला वो हम यहां पर दुबारा से put कर सके जिर्फ transform करके हम इस area को थोड़ उपर ले जाएंगे तक यह देखें यह इस तरीखे का effect यहां पर आ सके चलें एक बार इस video को play करके देखते हैं यह देखिए blur effect exactly हमारे text के उपर आ चुका है और जिस तरीके से पीछे से background text जो है वो उपर गया है हमारा जो blur है वो उसी तरीके से animate होके उपर जा चुका है आज के लिए इतना ही मजीद video editing की tricks सीखने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर दें और bell icon को press करना मत भूलिए ताकि आप हमारे video updates को daily हासिल कर सकें थैंक्यू, Allah आपिस